हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे bre vs tra की टीमों के बीच में जो fancode ecs milan t10 का 11 नंबर मैच खेला जाएगा। इस मैच को हम इस वीडियो में डेप्थ के साथ एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो रहेगा आपके लिए इन्फॉर्मेटिव, तो वीडियो को कंप्लीट वॉच जरूर से कर लेना। इस मैच का वेन्यू रहेगा Milan cricket ground, Milan Italy में। यह मुकाबला आज दोपहर 1 बजे स्टार्ट होगा। अगर बात की जाए दोस्तों पिच रिपोर्ट की, तो ओवरऑल यहाँ का विकेट है वो एक बैलेंस विकेट है और इस विकेट के ऊपर एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो पेसर गेंदबाजों को मिलता है। और स्कोर की बात की जाए तो 19 के अराउंड आप अपना और स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकती हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, इस मैच की जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, फाइनल सजेशन रहेगा, आफ्टर टॉस वाला लाइनअप के बाद आपके साथ शेयर किया जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। और टेलीग्राम चैनल के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल है वो दोस्तों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एवं हेल्पफुल रहेगा। जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी, मेगा कॉन्टेस्ट जीएल टीम के कॉम्बिनेशन रहेंगे। साथ साथ दोस्तों ecs t10 matches होती हैं, इनका बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल भी कंफर्म नहीं रहता, लेकिन ऑफिशियल साइट से हम आपको कंफर्म बैटिंग ऑर्डर हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवाएंगे। तो टेलीग्राम आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, सिंपली आप वहां से ज्वाइन कर सकती हो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी bre की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। और यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। bre की टीम की तरफ से बाबर हुसैन आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। अभी तक t10 में 53 मुकाबले के लिए 26 की ओर से 1036 रन करवा के दे चुके हैं। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी दोस्तों, t10 में रिकॉर्ड भी काफी शानदार है, ओपन करवाने के लिए भी आ सकते हैं। तो स्मॉल लीग की टीम में आप जरूर से कवर करके चला। क्लाब शहजाद है, ओवरऑल t10 में दोस्तों ऑलमोस्ट टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के देते हैं। t10 में अभी तक 43 मुकाबले खेले हैं, 6 की ओर से 145 रन करवाते हुए 19 विकेट निकाल के दे चुके हैं। तो कैलाब शहजाद आपको बैट और बॉल दोनों करवा के देंगे। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी स्मॉल लीग की टीम में, आप जरूर से कवर करके चल सकती हो। इमाद खान है, t10 में 43 मुकाबले खेले, 18 की ओर से 530 रन करवाते हुए 10 विकेट निकाल के दे चुके हैं। ये भी आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करवा के देंगे। तो इमाद खान को भी आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में जरूर से कवर करके चल सकती हो। यासिर दुल्लू है, t10 में 44 मैचेज खेले, 17 की ओर से 627 रन करवा के दिए। ऑलमोस्ट टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाने के लिए आते हैं। t10 में रिकॉर्ड भी काफी शानदार है यासिर का। तो स्मॉल लीग की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकती हो। नवीद चौधरी है, इस प्लेयर का दोस्तों बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहेगा। ओवरऑल t10 में अभी तक 41 मैचेज खेले, 11 की ओर से 263 रन बनाए। तो नवीद चौधरी को आप ओनली जीएल कवर करके चला। स्मॉल लीग में आप चाहो तो ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से ले सकते हो। बसर खान, ये दोस्तों आपके लिए एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस इस मैच में रहने वाली है। ओवरऑल t10 में अभी तक 32 मैचेस खेले, 4 की ओर से तेईस रन कराए, लेकिन दोस्तों इकतीस विकेट निकाल के दे चुके हैं। कन्फर्म आपको दौर की बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से आप समोली की टीम में कवर करके चल सकते हो। जावेद मोहम्मद आपको टॉप ऑर्डर में भी बैटिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। अभी तक टी टेन में सत्ताईस मैचेस के लिए चौबीस की ओर से चौबीस रन करवाए और साथ साथ दोस्तों सत्रह विकेट निकाल के दे चुके हैं। तो जावेद मोहम्मद इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में, समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चला। अली रजा इस्लाम है, टी टेन में सत्ताईस मैचेस खेले, इक्कीस की ओर से चार सौ तेरह रन करवाते हुए बाईस विकेट निकाल के दे चुके हैं। अली रजा इस्लाम भी आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के दे सकते हैं, प्लस आपको दो ओवर की कंफर्म बॉलिंग भी डाल के देंगे। तो अली रजा इस्लाम आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन भी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकती हो। वहीं बात की जाए इमरान नवीद की, टी टेन में तेईस मुकाबले के लिए उन्नीस विकेट निकाल के दे चुके हैं। बैटिंग इतनी अच्छी नहीं करवाते हैं, लेकिन दोस्तों बॉलिंग आपको कंफर्म करवा के देंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से कवर करके चल सकती हूँ। हसन अकबर की बात की जाए तो अठारह मैचेज में इक्कीस की ओर से एक सौ सड़सठ रन कराए हैं, लेकिन दोस्तों इस प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल भी कंफर्म नहीं रहेगा। तो हसन अकबर को आप ओनली जीएल कवर करके चला, स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। हमद रंजा टी टेन में दस मैचेज खेले, पाँच की ओर से छब्बीस रन करवाए और विकेट एक भी नहीं मिला। लेकिन दोस्तों पार्ट टाइम बॉलिंग और साथ साथ आपको पावर हिटिंग बैटिंग बैकअप भी दे सकती है, क्योंकि मिस एंड हिट टाइप के प्लेयर है। तो रंजान को आप ओनली जीएल कवर करके चलो, बाकी स्मॉल लीग में आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। बाकी दोस्तों बीआरई की टीम की तरफ से बेंचेज में इतना अच्छा प्लेयर नहीं है, लेकिन कोई भी चेंज होता है तो उस प्लेयर का रिकॉर्ड आपको टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दिया जाएगा और टेलीग्राम चैनल के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना और फाइनल टीम और फाइनल सजेशन के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं दोस्तों क्या रहेगी टीआरए की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो इस टीम की तरफ से अली साकिब असरद ये आपको ओपन करवाते हुए नजर आ सकते हैं। टी टेन में अठारह मैचेज के लिए चौदह की ओर से एक सौ उनसठ रन करवाते हुए चौवालीस सॉरी गाइस चौदह विकेट निकाल के दे चुके हैं। तो अली साकिब इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में, स्मॉल की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। आशिक अवीस है, टी टेन में अठारह मैचेस के लिए तेईस की ओर से तीन सौ पैंतीस रन करवा के दे चुके, इंपॉर्टेंट रहेंगे आशिक अवीस। तो स्मॉल की टीम में आप जरूर से कवर करके चला। अतीफ रजा टी टेन में अठारह मैचेस के लिए तेरह की ओर से एक सौ सड़सठ रन करवाते हुए चौदह विकेट निकाल के दे चुके, इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों अतीफ रजा, कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके चल सकते हो। सादत अली टी टेन में अट्ठारह मैचेस खेले, पांच की औसत है, बैटिंग इतना मौका, अच्छा मौका नहीं मिलता है, लेकिन दोस्तों बॉलिंग आपको दो ओवर की कंफर्म करवा के देंगे सादत अली और चौबीस विकेट निकाल के दे चुके अठारह मैचेज में। तो समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। अविस असगर है, टी टेन में तेरह मैचेज में बारह विकेट, बॉलिंग आपको कंफर्म करवा के देंगे और मोस्टली डेथ के ओवरों में बॉलिंग करवा के दे सकते हैं। तो अविस असगर को आप समोली की टीम में जरूर से कवर करके चल सकते हो। लवप्रीत सिंह टी टेन में तेरह मैचेज सत्रह की ओर से दो सौ नौ रन करवाते हो, दो विकेट। एक और पिक रहेगी स्मॉल ग्रांड लीग दोनों में ट्राई करके चल सकते हो। मोहम्मद अरसलन का बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा। टी टेन में ग्यारह मैच सॉरी गाइस दस मैचेज में ग्यारह की ओर से अट्ठासी रन करवा के दे चुके एक रिस्क की पिक रहेगी, जीएल ट्राई करके चल सकते हो। हसन ताहिर टी टेन में दस मैचेज इक्कीस की ओर से एक सौ तिरपन रन, लेकिन दोस्तों बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं रहेगा, जीएल ट्राई करके चल सकते हो। कामरान हुसैन रिस्क की पिक रहेगी दोस्तों, सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से ले सकते हो। महरूफ खेल है टी टेन में आठ मैचेज में नौ विकेट इंपॉर्टेंट रहेंगे। दो की कंफर्म बॉलिंग आपको महरूफ खेल डाल के देंगे, तो समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। उस्मान असरद है सात मैचेज में तेरह की ओर से उनचालीस रन करवा के दिए। बैटिंग ऑर्डर उस्मान असरद का बैट को भी कंफर्म नहीं रहेगा, तो आप ड्रॉप करने का रिस्क भी अपनी टीम से काफ़ी आसानी से ले सकते हो। बाकी दोस्तों टीआरए की टीम की तरफ से भी बेंचेज में आपको इतनी अच्छी पिक नहीं मिलेगी। अगर कोई भी चेंज होता है तो उस प्लेयर का स्टेट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा और टेलीग्राम चैनल की दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये तो हो गया दोस्तों दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और कुछ अपने कैप्टन वाइस कैप्टन के रोटेशन के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे विकेट सेक्शन में यासिर दूल है, ये आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। टी टेन में ओवरऑल सत्रह की ओर से रन करवाते हैं। इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मैच में रहेंगे। समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। के हुसैन एन हुसैन दोनों का बैटिंग ऑर्डर बिल्कुल भी कंफर्म नहीं रहेगा। साथ साथ दोस्तों टी टेन में इनका रिकॉर्ड देखो तो वो भी काफी ज्यादा खराब है, तो आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन में बात की जाए आशिक आविस आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के देंगे, प्लस आपको बॉलिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे। ओवरऑल टी टेन में चौदह की ओर से रन करवाते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों। ए आविस समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। बाबर हुसैन आपको ऑलमोस्ट ओपन में ही बैटिंग करवा के देंगे और टी टेन में छब्बीस की ओर से रन करवाते हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों इस मैच में। समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। ताहिर की बात कीजिए तो दोस्तों रिस्क की पिक रहेगी हसन ताहिर, बैटिंग ऑर्डर और बॉलिंग ऑर्डर दोनों कंफर्म रहेगा, तो ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। ए अहमद को जीएल के कॉम्बिनेशन में चाहो तो ट्राई करके चल सकते हो। बाकी आप समोली की टीम में जरूर से कवर करके चला। बैटिंग सेक्शन में देखो तो दोस्तों आपको इतनी अच्छी पिक नहीं मिलेगी, तो बाकी प्लेयरों को आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकती हो। ऑलराउंडर सेक्शन में बात की जाए इमाद खान आपको नंबर तीन या नंबर चार पे बैटिंग प्लस आपको दो ओवर की कंफर्म बॉलिंग करवा के देंगे। ओवरऑल टी टेन में अठारह की ओर से रन करवाते हैं, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मैच में रहेंगे। समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकती हो। वहीं बात कीजिए दोस्तों अली इस्लाम रज्जा की, तो ये आपको नंबर तीन या नंबर चार पे बैटिंग करवा के देंगे। ओवरऑल टी टेन में सॉरी गाइस तेरह की ओर से रन करवाते हैं, प्लस आपको बॉलिंग भी करवा के देंगे, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे सलीम रज्जा। तो समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। लवप्रीत सिंह की बात की जाए तो दोस्तों ओवरऑल टी टेन में सत्रह की ओर से रन करवाते हैं, बॉलिंग कभी कभार पार्ट टाइम डाल के देते हैं, लेकिन एक और पिक आपके लिए लवप्रीत सिंह रहेंगे। समोली ग्रांड लीग दोनों में आप चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। ए रज्जा इस्लाम की बात की जाए तो दोस्तों ये आपके लिए एक ट्रंप कार्ड पिक बन सकती है। ओवरऑल टी टेन में इक्कीस की ओर से रन कराते हैं, प्लस आपको दो की कंफर्म बॉलिंग भी डाल के देंगे, तो ए रज्जा इस्लाम को आप कवर करके अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए इस मैच में रहने वाली है। वहीं बात कीजिए दोस्तों कलाब शहजाद की, तो ये आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करा के देंगे, लेकिन थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर फिलहाल के लिए कंफर्म नहीं कह सकता, लेकिन दोस्तों दो ओवर की कंफर्म बॉलिंग आपको जरूर से करवाते हुए नजर आ जाएंगी। तो कलाब शहजाद को आप समोली की टीम में जरूर से कवर करके चल सकते हो। बाकी दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में आपको इतनी अच्छी पिक नहीं मिलेगी, बाकी प्लेयरों को आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए बसर खान है, दौर की कंफर्म बॉलिंग आपको ओपन के ओवरों में करवाते हुए नजर आ जाएंगे। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी दोस्तों इस मैच में समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। सादत अली भी आपको दौर की कंफर्म बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में समोली की टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। अली साकिब असरद की बात कीजिए तो दोस्तों ये ओवरऑल टी टेन में चौदह की ओर से रन कराते हैं, प्लस आपको दौर की कंफर्म बॉलिंग भी डाल के देंगे। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी समोली और ग्रांड लीग दोनों में ट्राई करके चला। इमरान नवीद को आप ड्रॉप करने का रिस्क अपनी टीम से काफी आसानी से ले सकते हो। अविस असगर भी आपके लिए इस मैच में रिस्क की पिक रहेगी तो ड्रॉप करके चल सकती हो। वहीं बात कीजिए दोस्तों यहाँ पे जावेद मोहम्मद की, तो ये आपके लिए एक ट्रंप कार्ड पिक रहेगी। जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। ओवरऑल टी टेन में चौबीस की ओर से रन कराते हैं, प्लस आपको दो ओवर की कंफर्म बॉलिंग डाल के देंगे। लेकिन दोस्तों फिलहाल के लिए बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं कह सकता जावेद मोहम्मद का, लेकिन बॉलिंग आपको कंफर्म करा के देंगे और डेथ की ओवर में बॉलिंग करवाने के लिए आते हैं तो समोलिक की टीम में आप चाहो तो इस मैच में वीसी भी ट्राई करके चल सकती हो। बाकी दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में आपको इतनी अच्छी पिक नहीं मिलेगी तो ड्रॉप करने का रिस्क ले लेना। कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की बात की जाए तो दोस्तों उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Final team, final suggestion, pitch report, playing eleven, हर अपडेट आपके साथ यहाँ पे शेयर की जाएगी, तो बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा दोस्तों। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, सिंपली आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की बात की जाए तो दोस्तों फिलहाल के लिए अपनी समोली की टीम है, उसमें अली रजा इस्लाम को कैप्टन, वाइस कैप्टन है वो इमाद खान को ट्राई करके चलाऊं। दोनों आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करवाते हुए नजर आ जाएंगे, तो कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हो। सलीम रजा है वो दोस्तों बॉलिंग ज़्यादातर करवा के देते हैं, बैटिंग में इतना इनका परफॉर्मेंस अभी तक इतना अच्छा नहीं रहा है, तो सलीम को आप ओनली जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चलाओ। वहीं दोस्तों देखो तो जावेद मोहम्मद भी आपके लिए ट्रंप कार्ड पिक रहेगी, जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकती हो। अगर रिस्की लवर हो तो उस कंडीशन में दोस्तों बसर खान को भी आप स्मॉल लीग में वीसी और जीएल के कॉम्बिनेशन में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल लेना, आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक इस मैच में रहेंगे। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखोगे तो ये हमारा फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो भी फाइनल टीम रहेगा आफ्टर टॉस वाले लाइनअप के बाद आपके साथ शेयर किया जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपको हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को like comment and share subscribe जरूर से कर देना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक दोस्तों जय हिंद जय भारत।